दोस्टोँ आज हम इस विडियो में, इस किलास में mail merge के बारे में सीखेंगे, mail merge कैसे create किया जाता है, mail merge होता क्या है, mail merge क्या होता है, किसी एक letter को, जैसे जिए एक letter लिखा है, यह letter, ए letter मुझे 100 letter तयार करने, ऐसे के, ऐसे letter कितनी का तयार करने, 100, आप बोलोगे sir, इसको copy paste कर बनाना है एक एक लेटर है इसमें किसी दूसरे का नाम हो न चाहिए दूसरे लेटर उसमें अगर मैं बता दूं आप लोगों को मुझे कैसी लेटर तयार करने इस प्रकास है देखो यह लेटर ना पहला किसके नाम है उत्तंप्रजापदी कांस श्यूपरी के आई ऐसे दूस ичеp 1,000 चाहिए यह अगर मुझे घंटानल freshly्टों को भी टूरे नाम वेसे लेटर तयार का किया है टु? समय हजार लेटर तयार कर सकता हूँ और मुझे टाइप करने मने करेंगा तो करने ही पड़ेंगे टाइप करके अकर मैं तयार करूंगा तो मुझे घंटों लगज करने हमें चलो तो देखते हैं अपन कि अपन किस प्रकार से लेटरों को तयार करेंगे नमस्कार दोस्तों मैं हूं उत्तम प्रजापती स्वागत करता हूं आज की क्लास में अगर आप नए हैं चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजी और बेल आइकन को प्रेस कर दीजे इसी से आपको लेटर के नोटिफिकेशन प्राप्त होने वाले हैं अगर आपने हमारी प्राणी वीडियोस नहीं देखी हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मौझद लिंक्स पर क्लिक करके आप हमारी प्राणी वीडियोस देख सकते हैं देखते हैं अपन ये letter जो letter है अपना इस letter के मुझे 10 letter तयार करने हैं क्या करने है मुझे एक letter है इस letter के मुझे 10 letter तयार करने हैं प्रतियक बेखतियों के अलग अलग नाम के अब यह letter तयार करने इसके लिए अगर मुझे एक mail merge create करनी है, तो उस mail merge को create करनी के लिए मुझे दो चीजों की आवाशकता पहले तो मुझे यह letter चाहिए जो letter सामने दिख रहा है, यह letter चाहिए क्यों, क्यों कि कोई letter source तो मुझे चाहिए न, कि किस चीज की अपन भेजना चाहते है सामने वाले वक्ति को और मेल मर्च के दोवारा जरूरी नहीं है लेटर ही तयार करें अपन मल्टीपल आईडी कार्ड भी बना सकते हैं क्यों क्यों कि जैसे माना कि किसी आईटी आई या कोई अपना कॉलेज है उस कॉलेज के मुझे हजार आई कार्ड तयार करने है तो उस आई कार्ड में तो सिर्फ सामने वाले बंदे का नाम चेंज होगा ना और एडरेज चेंज होगा आईडी चेंज हो सकती है लेकिन जो नीचे लिखा होगा नाम पता बो तो सब यह की होगा सौरी का नाम पता तो यह की होगा ना तो सिर्फ सिर्फ मेल मर्ज के उसकर करके अपन एक आकर आई कार्ड आपने तयार कर लिया हम लोग ने एक आई कार्ड तयार कर लिया एक आई कार्ड तयार करने के बाद मैं एक कमांड दो एक command देने के mail merge वाली command दो और 1000 icon क्या बन कर तयार ऐसे ही मुझे क्या करना हुआ एक तो ये man source है मुझे एक man क्या चाहिए एक letter चाहिए और जिस भी ब्यक्ति जिसके मुझे mail merge create करने है उसके मुझे एक क्या करनी पड़ेगी एक excel में इस प्रकार की seat तयार करनी पड़ेगी जो मैने कर रखिए देखो ये seat यह जितने ब्यक्तियों को ये letter आपको जितने जो letter है न ये letter ये letter जिसने ब्यक्तियों के लिए आपको इसे send करना है जितने ब्यक्तियों के लिए letter बनाना है उतने ब्यक्तियों की अपन को क्या चाहिए एक लिस्ट बनानी पड़ेगी इस प्रकार से जैसे मुझे एक उत्तम के लिए बनाना एक माइन के दोबे रभी उजा और क्या राकिस प्रजापती अजय जैन दीपक यहनी यह सारे ब्यक्तियों के लिए मुझे लेटर तयार करने है तो मुझे क्या करना होगा पहले के एकसल की यह सीट तयार करने होगी और एक क्या बनाना होगा मुझे यह लेटर तयार करना होगा ये दो काम मुझे पहले करने होगे अब मैं सिखाता हूँ आप लोगों को mail merge create करना कि mail merge कैसे create की जाती है देखो देखते हैं अपन mail merge कैसे create की जाती है सबसे पहले मैं किसको in message ये मेरा मैन ने दो document है ये एक ही और एक ही man document कुमेंच सबसे पहले क्लिए मैं उपन कर लिए क्या और मुझे सब से पहला काम क्या सबस्ति किया करना है जल्डी सबदują करते हैं मैं जल्डी करेंगा उसके deploying है और exam pointer भी से मैं बना चुका, मैंने क्या बताया था, recipient, recipient वो होते हैं, जिसके लिए अपन letter तयार कर रहा है, तो recipient जो अपने excel की table बनाई हुई है, उस excel की table में जितनी बैखती है न वो क्या है, recipient है, तो अपन क्या कर देंगे, recipient को select कर लेंगे, recipient को अपन तीन तरीके से select कर सकते type a new list मतलब एक list तयार कर लें, समय रहा हो, या फिर select from outlook content, यानि outlook के एक मेरी email होती है, outlook express जो होता है, या उसका content लिना चाहते हो, लेकिन मैं तो क्या कर रखा है, पहले से type कर रखा है content, तो मैं किसका use करूँगा, use existing list का, यानि क्या list मैं पहले से बना चुका हूँ, तो मैं list तो मैं इस list पर click करूँगा, और open करूँगा, तो मेरी list किसके अंदर आ जाएगी, यह इस प्रकार का dialogue खुल किया जाए, इसमें seat के बारे मैं पूछेगा कि किस seat पर आपका data मौझूद है, तो seat बन पर मेरा data मौझूद है, और उस जो मेरी Excel की जो file थी, उस file में एक ही seat है, यहाँ पर इसलिए एक seat बता रहा है, अगर उसमें एक से अधिक seat होधी, तो यहाँ पर क्या दर साता, वो एक से अधिक seat दर साता, और उन एक से अधिक seat हो मैं से मुझे एक seat को क्या करना पड़ता, चूज करना पड़ता, लेकिन यहाँ पर by default एक ही है, तो आपको कोई tension ल रखा है, और मैं कर दूँगा क्या, ओके, जी अपनी क्या list इसके अंदर merge हो चुकी, अब मैं किस पर click करूँगा, यह देखो, insert merge field पर मैं click करूँगा, इस पर click करूँगा, तो यह देखो, यह नाम आ गया, तो मैं नाम को insert कर दूँगा, यहाँ पर insert हो चुका, कर दिया मै ज्यादा size कम करना है, enter मारना है, enter करना है, या spacing करनी है, कितनी spacing जो अपनी spacing करते हैं, क्या करते हैं, spacing 1.5 का, या deal double का, या जो भी spacing करना चाहते हैं, वो spacing कर लो, ठीक है, अगर आप चाहते हो कि address का नाम भी bold करना है, मुझे address को तो bold भी कर सकते हो, आप इसका color change करना है, तो आप color भी change कर सकते हो समारा यह address का color change कर दी यह चीज़ा कर लिए ठीक है अब आप बोलोगे सर यह तो letter तयार नहीं हुए letter तो मुझे नाम से आना चाहिए तो अब उसके बार इतना काम करने के बाद मैं अपन किस पर करेंगे preview result पर पर करेंगे तो घ्राटर देखने लगा ख़ुआ यह पहला अब थेयान दिआ हो उस लिस्ट में पहला नाम किसका था उत्तम सी उत्तम प्रजापभती देखो इस नाम घ्राइंघ्ज CPR का ? तो देखो देखो अध्तम ऐसी मेरे कि जितने नाम हो वतिने लेटर त्यार हो जाएंगर मैं देखता चलू में नेस्ट कौन साम आई print निकाल रहा है तो मैं किस पर click करूँगा finish and merge पर click करूँगा और इस print पर click कर दूँगा क्या print document तो ये कितनी 10 के 10 letter मेरा क्या हो जाएंगे letter print हो जाएंगे ये mail merge के बारे में सारी information है अगर आपको mail merge समझ में आ गया है तो आप चुटकियों मैं इस एक हजार एक अभी तो मैंने दस लेटर तयार के हैं आप हजार करोड़ भी लेटर तयार कर सकते हो डिपेंड करेगा उन रेसिपेंट नाम पर जितने रेसिपेंट नाम होगे उतने के उतने लेटर आपके क्या हो जाएंगे तयार हो जाएंगे, जैसे कि मैंने ये तयार कर रखे हैं, देखो ये ये अपने तयार, इसमें पहला वाला किसका है letter, देखो पहला वाला किसका था, उत्तम प्रजापती, शुक्परी लास्ट वाला letter किसका है, मेरा जितेंद्र और उज्यन, है इस प्रकार आप कितनी भी लेटर तयार कर सकते हो I hope guys आपको ये वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको इस वीडियो के किसी भी पार्ट में किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत है तो उसे comment section में write down कर दीजेगा अगर आपका कोई doubt है comment section में write down कर दीजेगा और इस जो अपनी ये वीडियो है इसे अपनी दोस्तों के साथ share जरूर करें ताकि वो इस प्रकार की technique MSBD की इस technique के से रूबर हो सकें और वो इस technique का प्रयोग करके अपनी घंटों के काम को कुछ मिनिटों में तयार कुछ मिनिटों में खतम कर सकें मिलते हैं आपसे next इसी प्रकार की next interesting वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार